मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाईए लेतस वीडियो के लिए अस्सलाम अलेकुम वेलकम तु खान किचन आग मैं आपके साथ शेर करने जा रहे हूँ एक फ्राइड राइस की रेसिपी इसे आप छटपट आसानी से बना सकते हैं इसके लिए मैंने यहाँ दो अंडे लिये हैं अब इसमें थोड़ा नमक डाले और इसे फेट लेंगे अब एक कडाई ले ले एक चमच तेल डाले तेल गरम हो जाए तो अब इसमें हम अंडो को डालेंगे थोड़ा सा पकने के बाद हम इसे चलाएंगे इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है इसे एक प्लेट में निकाल ले और इस तरह से छोटे पीसेस कर ले अब उसी कडाई में फिर से एक बड़ा चमच तेल डाले तेल गरम हो जाए तो आँच धीमी कर ले अब इसमें एक छोटा चमच बारी कटा हुआ लेसन डाले दो से तीन कटीवी हरी मिच डाले और एक बाद चला ले ये मैंने तीन से चार कटीवी हरी प्याज ली है जिसका उपर वाला हिस्सा अब हम इसमें डालेंगे और इसे फिर चला लेंगे ये एक कप बॉइल राईस है जिसे अब इसमें डालेंगे आप चाहे तो बचे वे चावल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं अब इसमें एक छोटा चमच नमक डाले एक छोटा चमच लाल मिच पाउडर और एक बड़ा चमच सोया सॉस डाले और अब गैस की आँच तेज कर ले और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए पकाएं अब आखिर में अंडे डाले और हरी प्यास डालकर एक बार फिर अच्छी तरह से मिक्स करें आप चाहे तो इस तरह से टॉस करते वे भी पका सकते हैं तो ये हमारा एक फ्राइड राइस खाने के लिए तैयार है अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू फो वाचिंग टेक केर ला आफिस